दोस्तों, ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग कैमरा है। ये जो कैमरा है दूसरे कैमरास के कंपैरिजन में काफ़ी अलग है। इसे मैं बी रोल के लिए यूज़ करता हूँ और कभी-कभार इसे मैं एज अ मेन कैमरा की तरह भी यूज़ करता हूँ, डिपेंड करता है। ये है सिनेमा लाइन FX30 और ये जो सोनी का cinema camera है FX3, उसका कह सकते हैं कि ट्रिम डाउन वेरिएंट है। ये सिनेमा लाइन कैमरा जो होते हैं ये काफ़ी महंगे होते हैं, लेकिन ये जो कैमरा है सबसे सस्ता सिनेमा लाइन कैमरा है। cinema camera जो होते हैं ये नॉर्मल DSLR cameras के कंपैरिजन में काफ़ी अलग होते हैं। उसके बारे में कुछ जानकारी मैं इस वीडियो में देने वाला हूँ। लेकिन अगर आप ये प्रोडक्ट खरीदना चाहते हैं, व्यू प्रोडक्ट करके लिंक है स्क्रीन के ऊपर आपको दिख जाएगा, उसे टैप कीजिए और वहाँ से आप ये जो cinema camera है इसे खरीद सकते हैं। तो ये देखिए, ये कॉम्पैक्ट से फॉर्म फैक्टर में आता है और इसके अंदर फ़ैन भी दिया हुआ है। ये है कूलिंग वेंट्स। वैसे ये जो कैमरा है ये हीटअप नहीं होता है, आप आसानी से 4K videos काफ़ी देर तक इसके साथ में रिकॉर्ड कर पाएंगे। पीछे ये देखिए, यहाँ पर कुछ बटन्स दिया हुआ है जैसे कि सोनी के कैमराज में होते हैं। ऑन ऑफ स्विच थोड़ा सा अलग है, प्लस ये जो स्क्रीन है इसे आप इस प्रकार से टिल्ट कर सकते हैं। सेल्फी के लिए भी काफ़ी बढ़िया है। सिर्फ यही ऑप्शन अवेलेबल है, आई पीस यहाँ पे नहीं दिया हुआ है। और क्योंकि ये सिनेमा लाइन कैमरा है, यहाँ पे देखिए अगर आपको हैंडल कनेक्ट करना है या फिर केज कनेक्ट करना है तो आसानी से आप वो कर पाएंगे। ऊपर रिकॉर्ड के लिए बटन दिया हुआ है और ये जॉयस्टिक है। इसका जो कंट्रोल है ये थोड़ा सा डिफरेंट है। अगर आपने इसके पहले सोनी के A7 series के कैमराज यूज़ किया होगा तो उसके कंपैरिजन में थोड़ा सा अलग है। यहाँ पर डायल दिया हुआ है, यहाँ पर एक डायल है, यहाँ पर भी एक डायल दिया हुआ है और इसे आप वीडियो के लिए प्लस फ़ोटोज़ भी इसके साथ में शूट कर पाएंगे। ये 26 मेगापिक्सल CMOS camera के साथ में आता है। स्टिल फ़ोटोज़ काफ़ी बढ़िया शूट करता है। वैसे तो ये 4K resolution में शूट करता है, लेकिन 6K का ओवर सैम्पलिंग करता है। इसकी जो क्वालिटी है डेफिनेटली काफ़ी इम्प्रेसिव है। और आप देख सकते हैं कि इसके ऊपर मैंने ये लेंस लगाया हुआ है। ये एक्चुअली एक सिनेमा लेंस है, 35 मिल टी 1.5। तो जैसा कि आप देख सकते हैं जो सिनेमा कैमराज होते हैं ये काफ़ी अलग होते हैं और सिनेमा कैमराज का सबसे बड़ा फ़ायदा ये होता है कि आपको कंसिस्टेंसी मिलती है। खास करके लो लाइट सिचुएशन में जो नॉइज़ है वो बहुत ही कम होता है सिनेमा कैमराज में। वैसे ये सैमयांग का सिने लेंस है। अब ये जो Sony FX30 cinema camera है ये काफ़ी सस्ता भी है और इसका डिसएडवांटेज भी है। सबसे बड़ा डिसएडवांटेज, एक्चुअली डिसएडवांटेज नहीं है लेकिन हो सकता है कुछ लोगों के लिए हो, वो ये है कि मैं यहाँ पर इसे खोल देता हूँ। ये देखिए, ये APS-C sensor के साथ में आता है, फुल फ्रेम सेंसर नहीं है। और ये जो लेंस मैंने आपको दिखाया था ये फुल फ्रेम लेंस है। देखिए, ज़्यादा करके लोग फुल फ्रेम कैमरास प्रेफर करते हैं, लेकिन हो सकता है कि APS-C सुनने के बाद काफ़ी लोग इसे ख़रीदना नहीं चाहेंगे, लेकिन APS-C भी कमाल का आउटपुट देता है। यहाँ पर मैंने ये फुल फ्रेम लेंस यूज़ किया है। फुल फ्रेम लेंस यूज़ कर सकते हैं या APS-C lens भी यूज़ कर सकते हैं, इससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है। लेकिन जब आप फुल फ्रेम लेंस यूज़ करते हैं तो आपको क्रॉप फैक्टर मिलने वाला है, एक तरह से थोड़ा सा जूम इन होगा। चलिए मैं आपको जो मेनू सिस्टम है उसके बारे में बता देता हूँ। तो यहाँ पर ये मेनू का ऑप्शन दिया हुआ है, इसे प्रेस करने के बाद ये है माई मेनू, ये है कस्टम, ये है इमेज क्वालिटी, मैंने इसे 4K पे सेट किया हुआ है। और मूवी सेटिंग्स में आपको जो फ्रेम रेट है मैक्सिमम 60 F P S, S N Q का भी सेटिंग दिया हुआ है, 120 एफ पी एस में ये शूट कर सकता है मैक्सिमम। और ये देखिए, ये है अन्य ऑप्शंस, ये है ऑडियो रिकॉर्डिंग का ऑप्शन, इमेज स्टेबलाइजेशन का भी ऑप्शन इसमें दिया हुआ है, स्टडी शॉट मैंने एक्टिव रखा हुआ है, जूम ऑप्शन है। और यहाँ पे देखिए जो अन्य ऑप्शंस हैं आपने दूसरे सोनी के कैमरास पर भी देखा होगा। यहाँ पे जो मोड बटन दिया हुआ है, इसे प्रेस करने के बाद आपको ये इस प्रकार के ऑप्शंस मिलते हैं। इसका जो इंटरफेस है ये मैं जो सोनी का A seven S three use कर रहा हूँ उसके कंपैरिजन में अलग है। ये देखिए, तो यहाँ पर आपको इस प्रकार से इसे सेलेक्ट करना है। अब मैंने वीडियो मोड सेलेक्ट किया हुआ है। फंक्शन में अगर मैं जाऊँ तो देखिए यहाँ पर जो पिक्चर प्रोफाइल है वो मैंने पी पी इलेवन पे सेट किया हुआ है, एस लॉग थ्री। और I S O value अगर आप देखें यहाँ पर 800 पर सेट किया हुआ है। तो अगर मुझे इसे चेंज करना है तो ये देखिए जो बेस I S O है वो है 800। यहाँ पर लॉग शूटिंग का ऑप्शन दिया हुआ है, फ्लेक्सिबल I S O या फिर सिने ई आई क्विक या फिर सिने ई आई। अगर आप ये सिने ई आई सेलेक्ट करते हैं तो जो I S O है वो लॉक हो जाता है। ये खास करके अगर आपको सिनेमैटिक वीडियो शूट करना है तो उसके लिए आप यूज़ कर सकते हैं, और ख़ास करके अगर आप दूसरे सिनेमा कैमराज यूज़ करते हैं तो ये ऑप्शन इसे सेलेक्ट कीजिए। सिनेमा कैमरास की एक और ख़ासियत ये होती है कि अगर आप मल्टीपल सिनेमा कैमराज यूज़ करते हैं तो जो क्वालिटी होती है उनकी, उनमें आपको ज़्यादा डिफरेंस नहीं मिलता है, चाहे वो किसी भी ब्रांड का हो। तो यहाँ पर ये जो लेंस मैंने यूज़ किया हुआ है ये टोटली मैनुअल लेंस है। और चलिए मैं आपको कुछ सैम्पल्स दिखाता हूँ जो कि मैंने FX30 से शूट किया हुआ है। इस कैमरे को मैं काफ़ी समय से यूज़ कर रहा हूँ। ये मेरा सेकंड कैमरा है, ये मेरा फर्स्ट कैमरा है, ये सेकंड। बेसिकली मैं यहाँ पर इसे पोजीशन करता हूँ। आपने देखा होगा बहुत सारे वीडियोस में मैंने इसे यूज़ किया है, उसी से आप समझ गए होंगे कि इसकी क्वालिटी कैसी है। वैसे जो सोनी कैमरा मैं यूज़ कर रहा हूँ प्लस ये जो कैमरा है, इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि एक तो मैं जो लेंसेज है उसे यूज़ कर सकता हूँ, और बेस्ट चीज़ ये है कि जो कलर्स है एकदम परफेक्ट आते हैं। मुझे बेसिकली कुछ एक्स्ट्रा सेटिंग करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। यहाँ पे देखिए कार्ड्स के ऑप्शन दिया हुआ है और जो बैटरी है वो यहाँ पर है। इसमें वही सेम बैटरी जाती है जो कि आप सोनी ए सेवन सीरीज़ के जो कैमराज है उसमें यूज़ करते हैं। वैसे इसकी जो बैटरी लाइफ है ये बहुत ही बढ़िया है और अगर आप लॉन्ग शूट करना चाहते हैं इंटरव्यूज़ या फिर इन जनरल, उसके लिए भी ये काफ़ी बढ़िया है कंटिन्यूस शूटिंग के लिए। तो अगर आप ये cinema camera ख़रीदना चाहते हैं, लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ से आप चेक कर सकते हैं। देखते रहिए।